हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? आई होप सभी बहुत अच्छे होंगे। तो आज इस वीडियो में जो वो डिस्कस करेंगे क्लास फिफ्थ का मैथ्स का पेपर जो कि आज ही हुआ। आज है twenty ninth of February twenty twenty four. Twenty nine February है तो इसी से ही समझ जाइए कि इस बार का जो ट्वेंटी ट्वेंटी फोर जो ईयर है वो जो लीप ईयर है। लीप ईयर की पहचान होती है लास्ट वाले दो डिजिट से। जैसे इस बार का है ट्वेंटी ट्वेंटी फोर, तो लास्ट वाले दो डिजिट अगर डिविजिबल होते हैं फोर से तो twenty four is divisible by four, six four ज़ा ट्वेंटी फोर, तो इसका मतलब होता है कि लीप ईयर है। अगर सेंचुरी आ जाए, जैसे टू थाउजेंड आ जाए, तो जो वो लास्ट वाले दो को छोड़ करके आप बोलिए कि फर्स्ट वाले दो जो वो डिविजिबल होने चाहिए फोर से। तो इसका मतलब ये हुआ कि अगर सेंचुरी वाला ईयर आ जाए तो उसमें जैसे जो ट्वेंटी हंड्रेड बोल दो या टू थाउजेंड बोल दो, ठीक है, तो सेंचुरी आ रही है, जैसे थ्री थाउजेंड आ गया, तो इसमें आप फोर लास्ट वाले दो डिजिट को फोर से ना करके इस पूरे को जो फोर हंड्रेड से करिए, या तो आप ऐसे बोल दीजिए कि लास्ट वाले दो को छोड़ करके फर्स्ट वाले दो डिजिट को जो फोर से डिविजिबल करिए। अगर एग्जैक्टली डिविजिबल है तो जो आप बोल दीजिए लीप ईयर। तो टू थाउजेंड तो लीप ईयर है क्योंकि फाइव फोर से ट्वेंटी होता है, फर्स्ट वाले दो डिविजिबल है फोर से। लेकिन यहाँ पे थ्री थाउजेंड जो आएगा, जो कि अभी आएगा ट्वेंटी ट्वेंटी फोर चल रहा है, ठीक है, तो ये लीप ईयर नहीं होगा क्योंकि यहाँ पे thirty is not divisible by four. तो ये तो थी हमारे लीप ईयर की बात। इस बार का लीप ईयर है twenty twenty four, twenty nine February है। तो आज हुआ है क्लास फिफ्थ का मैथ्स का पेपर। तो हम लोग इसको डिस्कस करेंगे, थ्री आर का जो वो पेपर है, लेकिन हम लोग इसको बहुत कम टाइम में जो वो डिस्कस कर लेंगे, जल्दी से जल्दी देखेंगे कि इस बार का जो वो पेपर कैसा रहा और क्या जो वो आने वाले टाइम में पूछा जा सकता है, क्या जो वो एक्सपेक्ट किया जा सकता है। आ, पेपर कुछ इस तरह से होता है कि आ, ये जो वो पहले तो समर क्लोजिंग का है, विंटर क्लोजिंग का और पिछले कई सालों का जो हम लोग डिस्कस करते आ रहे हैं। अगर आप पेपर दे चुके हैं तो भी आप देख सकते हैं कि कौन-कौन से क्वेश्चन हमारे सही है। एक आइडिया जैसा लग जाता है कि कैसे कैसे आ, हमारे नंबर आ सकते हैं। अगर आप अभी पेपर देने वाले हैं या अगले साल देंगे, फोर्थ क्लास में अभी, तो भी आप इस वीडियो को देख सकते हैं। लास्ट तक देखिए, काफ़ी कुछ आपको जानने को मिलेगा। अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो भी आ, इसमें मैथ्स होता है थोड़ा बहुत आपको, ये तो बेसिक चलो मैथ्स है, लेकिन जो सिक्स क्लास के लिए आ, सैनिक स्कूल हो गया, नवोदय स्कूल हो गया, मिलिट्री स्कूल हो गया, सिक्स क्लास के लिए, तो जब आपको कुछ बेसिक क्वेश्चन जो वो पूछे जाते हैं, आ, जो कि एक बेस होता है, तो यहीं से जो बेस बनता है वही जो वो आपको फिर जो वो एग्ज़ाम में जो क्वेश्चन आते हैं उनको सॉल्व करने में हेल्प करता है। तो चलिए फिर ज़्यादा डिले ना करते हुए स्टार्ट करते हैं।
हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम में जो ये होगा, फिफ्टी मार्क्स का ये पेपर होता है, आप सभी को पता होना चाहिए। देखिए पेपर कुछ इस तरह से होता है कि इसी बुकलेट में जो वो आपको आंसर भी लिखना होते हैं, आपको कोई अलग से जो वो सीट आंसर सीट नहीं मिलने वाली है। फर्स्ट क्वेश्चन है टेन मल्टीप्लाई बाई वन, मतलब कि हर एक question ten question one one marks के होंगे, कोई ऑप्शन नहीं मिलेगा, ठीक है, कोई एक्स्ट्रा क्वेश्चन नहीं मिलेगा कि आप इसको स्किप भी कर सकते हैं, ऐसा कुछ नहीं है इसमें। फर्स्ट क्वेश्चन है अंकों में लिखे हो सात हज़ार सत्तर लिखा है और फिगर में मतलब सेवन थाउजेंड सेवेंटी। तो ऐसे क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए आप क्या करेंगे, सेवन जो पहले लिखा है उसको लिख लीजिए, सेवन लिखा है सेवन लिख लिया मैंने, ठीक है। आप मैं जो एक बार ही लिखूंगा, मैं यहाँ पे फर्स्ट क्वेश्चन को दो बार बता रहा हूँ, मतलब हिंदी और इंग्लिश दोनों में ही। सात और सेवन लिख लिया, हज़ार, हज़ार में आपको पता है कि तीन डिजिट आगे होंगे, तीन जीरो होती है, तो आप क्या करिए एक दो तीन ऐसे कर लीजिए, वन टू थ्री। ये जो ट्रिक है वो जो आपको हेल्प करेगा बड़े नंबरों को। अब तो ये तो चलो सिंपल सा है, लेकिन बड़े नंबरों में जो हेल्प करेगा, जैसे एट लाख, तो एट लिख लिया, लाख में जो फाइव जीरो तो five digit, one two three four five, ऐसे करते करते जब आप फिल करेंगे। तो यहाँ पे लिखा है सेवेंटी लास्ट सत्तर, तो सत्तर जो वो लिख लीजिए लास्ट में, जो बीच में बचता है वहाँ पे जो फिल करिए जीरो, तो जीरो जीरो, तो ये बन गया सेवन थाउजेंड सेवेंटी या सात हज़ार सत्तर, seven zero seven zero, seventy seventy. Next half rupees, आधा रुपये जो वो कितने पैसे के बराबर होता है, तो एक रुपये में हंड्रेड पैसे, तो हाफ रुपये में फिफ्टी पैसे। आप इसको सॉल्व ऐसे कर सकते थे, ये हाफ मल्टीप्लाई बाय हंड्रेड, क्योंकि पैसे में चेंज करना है, एक रुपये का हंड्रेड पैसे बन गया, तो टू से फिर हंड्रेड कैंसिल, तो फिफ्टी आ गया, फिफ्टी पैसे is the right answer. Next, समकोण क्या होता है, राइट एंगल क्या होता है, इसका मेजरमेंट क्या होता है, नाइन्टी डिग्री होता है, सबको पता है। कई बार ना यही एग्जाम में बार बार पूछा जाता है, राइट एंगल हर बार एग्जाम में आया है, जितनी बार 5thclass का एग्जाम हुआ हर बार वो राइट एंगल से रिलेटेड पूछा है। या तो ये टू टाइम्स पूछ लेता है कई बार, या तो थ्री टाइम्स पूछ लेगा, या तो स्ट्रेट एंगल पूछ लेगा, या तो हाफ ऑफ राइट एंगल पूछ लेगा, बस यही यहाँ पे ही क्वेश्चन घुमाता है। सेंटीमीटर की पूछेगा, या तो किलोमीटर पूछेगा, या मीटर पूछ लेगा, ठीक है, वही पूछेगा। यहाँ पे इस बार उल्टा पूछ लिया कि हंड्रेड सेंटीमीटर कितने मीटर के बराबर, तो एक मीटर में हंड्रेड सेंटीमीटर, तो वन आ जाएगा यहाँ पे। नेक्स्ट सिक्सटीन का आधा या हाफ ऑफ सिक्सटीन, तो आप ऐसे सॉल्व करते हैं, half of sixteen, sorry sixty लिख दिया मैंने, सिक्सटीन, सिक्सटीन मतलब टू एट जा, तो एट टू जा एट आ गया। सिक्सटीन का आधा कितना होता है, आठ होता है ना, एट, तो एट आ जाएगा आंसर। सॉल्व करने की जरूरत भी नहीं थी यहाँ पे, सीधा ही आप आंसर लिख लेते तो भी ठीक था। अ, पांच गुण लिखने हैं चार के, तो मतलब चार के फाइव मल्टीपल लिखने हैं, तो चार का टेबल चिपका दो, फोर वन जा फोर, फोर टू जा एट, फोर थ्री जा ट्वेल्व, फोर फोर जा सिक्सटीन, फोर फाइव जा ट्वेंटी, बस ज़्यादा मत लिखिए, फाइव बोला है तो फाइव ही लिखिए। नेक्स्ट पैटर्न दिया है, सिक्स के बाद ट्वेल्व आ रहा है, फिर एटीन आ रहा है, तो सिक्स का टेबल चल रहा है, ठीक है। आगे क्या आ जाएगा, सिक्स फोर जा ट्वेंटी फोर आ जाएगा, सिक्स फाइव जा थर्टी आ जाएगा, कॉमा लगा के लिख लीजिए, दो ही गैप थे, आ, तो गु-, दो जो आप नंबर लिख लीजिए। नेक्स्ट, नेक्स्ट भी एक पैटर्न के जैसे है, बीच में इक्वल टू है, बीच में इक्वल टू का मतलब होता है जो नंबर इस साइड है वही नंबर इस साइड होना चाहिए। तो स्टार के बीच फोर्टीन है, फोर्टीन लिखा हुआ है, ट्वेंटी सर्कल के अंदर है तो सर्कल के अंदर ट्वेंटी लिख लो, और यहाँ पे बॉक्स मतलब स्क्वायर के अंदर थर्टी फोर है तो यहाँ पे थर्टी फोर फिल कर दो, और बस इतना सा सिंपल सा क्वेश्चन था।
नेक्स्ट टू थाउजेंड ग्राम, एक किलोग्राम में टू एक हज़ार ग्राम होते हैं तो टू किलोग्राम में टू थाउजेंड हो जाएंगे, तो two thousand gram two kilogram के इक्वल हो जाएगा। नेक्स्ट नेक्स्ट इसने वर्ड में लिखने को बोला है, हर बार वर्ड में लिखने को आता है तो इस बार भी इसने पूछना ही था। आ, पहले तो देखिए क्या लिखा है three six two two zero four. पहले इंडियन नंबर सिस्टम या इंटरनेशनल नहीं लिखा है इसने, लेकिन इसको आप इंडियन में ही लिखिए क्योंकि आ, आपको पता है कि मिलियन आता है इंटरनेशनल में, तो मिलियन के लिए आपके पास सिक्स डिजिट होने चाहिए, तो ये तो बन भी नहीं है, सिक्स ही है टोटल, ठीक है, सेवन होने चाहिए, तो इंडियन में ही बोला है एक्चुअल में। तो तीन के बाद कॉमा लगा के दो दो में लगाइए, तो ये बन गया लाख वाला, तो three lakh sixty two thousand two hundred four लिखना था। ये मैंने वर्ड में नहीं लिखा, आप देख लीजिए, लिख लीजिए, ठीक है। ऐसे लिखना था कुछ three T H R W three, फिर आ जाएगा लैख, फिर आ जाएगा sixty two thousand two hundred four. Next question, next question है एट का गुणनखंड, मतलब फैक्टर का एट कौन है, थ्री से नहीं, थ्री के टेबल में एट नहीं आता है, सेवन के टेबल में नहीं आता है, फोर के टेबल में आता है, तो four is the right answer. Three hundred पैसे थ्री रुपीज़ के बराबर हो जाएंगे। त्रिभुज की भुजाएं कितनी होती है, तीन होती है, तीन ही एंगल होते हैं, तीन ही वर्टेक्स होते हैं। दो हज़ार दो सौ दो, तो ए है दो हज़ार दो सौ दो लास्ट वाला, two two zero two. Next, Bharat के झंडे का क्षेत्रफल लिख सकते, देखिए झंडे का जो क्षेत्रफल है ना, आपको सभी को पता है कि वो जो वो थ्री बाई टू रेशो में होता है, मतलब अगर ये थ्री मीटर है तो ये टू मीटर होना चाहिए, तो एक्चुअल में सेंटीमीटर में आ, नहीं लिखेंगे, मीटर में लिखेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे जो वो स्क्वायर मीटर लिख लीजिए, मतलब बहुत छोटा झंडा होगा तो आप बोल भी सकते हैं सेंटीमीटर में, ठीक है। लेकिन यहाँ पे इसका जो मुझे लगता है कि राइट आंसर है वो जो स्क्वायर मीटर ही होना चाहिए। किलोमीटर तो बहुत हो गया, किलोमीटर तो बिल्कुल भी नहीं होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है थ्री और फाइव के जो वो कॉमन मल्टीपल लिखने थे, तो आप क्या करिए, क्योंकि ये जो वो दो नंबर का क्वेश्चन है, ठीक है, तो आप जो वो मल्टीपल ऑफ थ्री लिख लीजिए, फिर मल्टीपल ऑफ फाइव लिख लीजिए, इक्वल टू इक्वल टू ऐसे टेन टेन मल्टीपल लिख लो कम से कम, ठीक है। तो थ्री सिक्स फिर आ जाएगा नाइन, फिर आ जाएगा ट्वेल्व, फिर आ जाएगा फिफ्टीन, ऐसे ऐसे करते थर्टी तक आप पहुँच जाएंगे। फाइव के मल्टीपल लिखने के लिए आपको फाइव का टेबल फाइव वन जा फाइव, फाइव टू जा टेन, फाइव थ्री जा फिफ्टीन, ऐसे लिखते लिखते आगे पहुँच जाएंगे। फिर लिखेंगे आप common multiple of three and five. Common multiple आपको सबसे पहले फिफ्टीन देखने को मिलेगा, तो फिफ्टीन लिख लीजिए। अब आप सभी को पता होना चाहिए कि फिफ्टीन के बाद जो वो फिफ्टीन का ही मल्टीपल आएगा आगे कॉमन, तो फिफ्टीन टू जा थर्टी, फिफ्टीन थ्री जा फोर्टी फाइव, ऐसे लिखते लिखते आप एक दो और चिपका दीजिए, ठीक है। अगर आपको यहाँ पे एलसीएम भी पूछा है तो एलसीएम मतलब कॉमन मल्टीपल में सबसे छोटा फिफ्टीन है, तो एलसीएम भी फिफ्टीन आ गया। देखिए वैसे भी फिफ्टीन ही आना था, क्यों? क्योंकि थ्री और five is the co prime number और को प्राइम का प्रोडक्ट ही एलसीएम होता है, प्रोडक्ट मीन्स थ्री फाइव जा।
नेक्स्ट डिवाइड करना था तो कर लेते हैं इसको divide. Two four five four divided by six, जगह इसने बनाई है यहाँ पे तो ये इधर ही करना था। सिक्स सिक्स फोर जो होता है ट्वेंटी फोर आ गया सीधा ही, ठीक है, जीरो आ गया। अब फाइव तो छोटा है तो जीरो से करना पड़ेगा एक बार, फिर फोर आएगा ऊपर, फिर आ जाएगा नाइन सिक्स क्या होता है फिफ्टी फोर, तो यहाँ पे आ जाएगा जीरो। तो आप जो वो क्वेश्चन लिख लो फोर जीरो नाइन, रिमाइंडर तो जीरो है तो लिखना है तो लिख लो, नहीं तो ये भी चलेगा। कुछ इस तरह से आपने इसको करना था। नेक्स्ट क्वेश्चन है राइट थ्री, हाँ ये एक अच्छा question, write three three digit number which look the same after half a turn. तीन अंकों वाली तीन संख्या लिखनी थी जो आधा घुमाने पर वैसे ही दिखती हो। अब बड़ा सिंपल सा क्वेश्चन था, देखिए आपको एक पूरा चैप्टर है आफ्टर हाफ अ टर्न, ऐसे कुछ चैप्टर का नाम है, विल लुक सेम कुछ ऐसे चैप्टर का नाम है। तो तीन डिजिट वाले नंबर लिखने थे। पहले तो आप देखिए कि कौन कौन से नंबर है जो हाफ टर्न करने पर सेम दिखाई देते हैं। एक तो वन है, ठीक है, एक जो वो हमारा हमारा है जीरो है, ठीक है, जीरो पहले लिखते हैं, एक जीरो है, एक वन है। हाफ टर्न करने का मतलब है कि इसको ऐसे ऐसे घुमा करके नीचे की तरफ ले जाइए, मतलब वन एटी डिग्री टर्न करिए। फुल रेवोल्यूशन नहीं, फुल रेवोल्यूशन पे तो फिर से सेम हो जाएगा, तो फुल नहीं पूछता है, हाफ ही पूछता है हर बार, ठीक है। तो हाफ टर्न करने पे मतलब कि ऊपर वाली साइड नीचे चली जाएगी, नीचे वाली ऊपर चली जाएगी। वर्टिकली अगर देखने में ऊपर वाला और नीचे वाला सेम है तो आप देख लीजिए। अगर आप ऐसे नहीं पहचान पा रहे हैं तो आप जो वो जहाँ भी आपने नंबर लिखा है, जैसे मैंने लिखा एट एट एट, तीन डिजिट वाला नंबर है, ठीक है, तो इसको आप दूसरी साइड से देखेंगे तो भी एट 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 ही दिखना चाहिए। तो ऐसे आप इस ट्रिक से जो वो कन्फर्म कर सकते हैं कि हमारा नंबर सही है या गलत है। तो एक जीरो है, एक वन है और एक जो हमारे पास एट है, ये तीन ही हमारे पास नंबर है जो हाफ टर्न करने पे सेम दिखाई देते हैं। तो इन तीनों से ही नंबर बनेगा। तो आप बोलेंगे कि जीरो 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 तीन बार लिख लो, नो, देखिए तीन डिजिट वाला नंबर नहीं बोलते इसको जीरो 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 को, क्योंकि ये तो जीरो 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 का मतलब एक, एक जीरो ही है, दो तीन चार जीरो लगाने से कोई तीन डिजिट वाला नंबर नहीं बनता है, ठीक है। तो आप जो वो एट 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 लिखिए, ए बन जाएगा एक नंबर। एक जो वो वन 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 लिख लीजिए, ए भी बन जाएगा एक नंबर। और एक जो वो आप ऐसे लिख सकते हैं कि वन जीरो वन, ठीक है, या एट जीरो एट लिख सकते हैं, या, या आप लिख सकते हैं एट वन एट लिख सकते हैं, ठीक है, या और भी दो तीन नंबर जो आप बना सकते हैं, ठीक है। तो आप देखिए कि एक आधा और नंबर बना करके आप कमेंट बॉक्स में लिखिए ज़रा आपको ये क्लियर हुआ कि नहीं हुआ। नेक्स्ट, नेक्स्ट इसको प्लस करना था, प्लस करती बार आप देखिए थ्री पॉइंट फाइव जीरो, फिर है फोर पॉइंट जीरो फाइव और फिर है three point three five, three point three five. बिल्कुल सिंपल सा क्वेश्चन था, प्लस करना था इसको, फाइव फाइव हो गया टेन, एक बच्चा फाइव और थ्री एट और यहाँ पे आ गया नाइन, फिर डेसिमल वैसे ही नीचे आ जाना था, फोर और थ्री होता है सेवन, सेवन और थ्री होता है टेन, तो यहाँ पे आ गया ten, ten point nine zero. Metre में था तो मीटर आप लास्ट में चिपका दो, M E T R E metres, ten point nine zero. Next question पे आते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन में इसने बोला है कि how many angle and side, तो ये जो वो कितने कोण है और कितनी भुजाएँ पूछे, तो आप लिख लो कि number of angle, number of angle equal to angle कितने, देखिए हेक्सागन है one two three four five six, hexagon में सिक्स ही एंगल होते हैं और सिक्स ही साइड्स भी होती है। नंबर ऑफ साइड लिख लीजिए, number of side in this figure यहाँ से कुछ लिख सकते हैं, कितने सिक्स है, तो ऐसे लिखना था आपको, फ्री के मार्क्स वो यहाँ पे मिल रहे हैं। हाँ ये भी अच्छा क्वेश्चन है, देखिए सेवेंटी फाइव पैसे को जीरो पॉइंट सेवन फाइव रुपये लिखा। पिछली बार शायद इसने ना मैच द फॉलोइंग पूछ लिया था, था इसी टाइप का क्वेश्चन, तो ये भी ठीक है। ट्वेंटी फाइव पैसे को जीरो पॉइंट टू फाइव लिख लीजिए, क्योंकि ये भी दो डिजिट वाला है, ये भी दो डिजिट है, ठीक है, लेकिन यहाँ पे एक ही है, तो क्या करें। देखिए डेसिमल के बाद दो डिजिट तो होने चाहिए, जीरो पॉइंट जीरो फाइव। तो आया कैसे वो मैं आपको थोड़ा सा बताने की कोशिश करता हूँ। देखिए आप सबको पता है कि हंड्रेड पैसे जो वो एक रुपये के बराबर होते हैं, तो अगर मैं बोलूँ एक पैसा किसके बराबर हो गया, तो ये जो वो वन अपॉन हंड्रेड रुपये के बराबर हो जाएगा, मतलब कि जीरो पॉइंट जीरो वन के बराबर हो जाएगा। मतलब सीधा सा ये हुआ कि मैंने जब वो वन अपॉन हंड्रेड बोला तो यहाँ पे फाइव पैसे किसके बराबर हो जाएगा, फाइव अपॉन हंड्रेड हो जाएगा। तो five upon hundred is zero point five नहीं, जीरो पॉइंट जीरो फाइव, ठीक है। तो इसलिए जो वो दो डिजिट हमें डेसिमल के बाद चाहिए ही चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इस वर्ग, हाँ यस यस मैजिक स्क्वायर वाला है, फोर्टी सिक्स से फिफ्टी फोर के बीच में जो आपको यहाँ पे फिल करना है। अच्छा क्वेश्चन है। और कॉलम, कॉलम होते हैं नीचे से ऊपर, ऊपर से नीचे, ऐसे वर्टिकली होते हैं कॉलम, और जो हॉरिजॉन्टल है वो उसको जो वो रोज बोलते हैं। तो यहाँ पे सॉल्व करने की भी ज़रूरत नहीं थी क्योंकि इसने जगह भी नहीं दी है। ये फ्री के जो वो थ्री मार्क्स आपको मिलने थे यहाँ पे, ठीक है। तो इसने बोला है कि इसको जो मैजिक स्क्वायर को कंप्लीट करना है, तो आप जो वो इसको ऐसे कर सकते थे कि कोई भी देखिए डायगनली भी 150 आना चाहिए ऐसे बोला है, और रो और कॉलम सबको प्लस करके 150 आना चाहिए, तीन तीन को लेकर के, मतलब इन तीनों को 50 150 आना चाहिए, इन तीनों का, इन तीनों का सम डायगनली भी ऐसे और ऐसे भी, कॉलम वाइज भी 150 आना चाहिए, तभी तो मैजिक है। तो यहाँ पे आ जाएगा, जब आप सॉल्व करेंगे इन दोनों को प्लस करेंगे, फिर जो यहाँ पे माइनस करेंगे 150 से, तो तीसरा नंबर मिल जाएगा। ये दो निकल जाएंगे, 150 से इन दोनों का सम माइनस करेंगे तो यहाँ पे आ जाएगा, तो यहाँ पे आ जाएगा 53। मैं आपको बताता हूँ, हाँ यस, यहाँ पे देखिए आपकी बुक से ही आ, लिया गया एक स्क्रीनशॉट मैंने अभी लिया, आ, तो ये ये बिल्कुल सेम था, ठीक है। तो यहाँ पे 53 आ जाएगा, यहाँ पे 48 आ जाएगा, आप चेक कर सकते हैं, और यहाँ पे आ जाएगा 50 और यहाँ पे आ जाएगा 51, ठीक है। तो कुछ इस तरह से इसको फिल करना था। हाँ देखिए फिफ्टी थ्री फोर्टी एट और यहाँ पे आ जाएगा फिफ्टी वन और यहाँ पे आ जाएगा फिफ्टी और यहाँ पे आ जाएगा फिफ्टी फोर, ठीक है। तो कुछ इस तरह से इसको फिल करना था। ये भी आपके फ्री के ही नंबर थे क्योंकि बहुत बार जब आप दो ही तो मैजिक स्क्वायर हैं, ठीक है, आपकी बुक में। और next time make factor tree of eighteen. देखिए कई सारे तरीके हैं इसको करने के, आप या तो नीचे से ऊपर की तरफ करिए या ऊपर से नीचे की तरफ, बात एक ही है, ठीक है। तो एटीन लिखिए, या तो आप थ्री और सिक्स का बनाइए पेयर, तो थ्री और सिक्स, ठीक है, थ्री सिक्स होता है एटीन, ठीक है। अब सिक्स को भी ब्रेक कर दो क्योंकि सिक्स इज़ द कौन सा नंबर है, कंपोजिट नंबर है, ठीक है। प्राइम नंबर होता तो छोड़ दे, जैसे थ्री प्राइम नंबर है इसको स्किप कर दो। सिक्स टू थ्री जो होता है तो टू टू यहाँ पे थ्री यहाँ पे, एक फैक्टर ट्री ये बन गया। एक और बनाते हैं ज़रा, जैसे आप अगर एटीन लिख लेते हैं यहाँ पे, मान लो मैंने नाइन और टू का बनाया तो टू एक साइड लिखना था, नाइन दूसरी साइड लिखना था, ठीक है। अब थ्री थ्री या नाइन होता है, बाकी तो और कोई इसके फैक्टर है नहीं, तो थ्री यहाँ पे थ्री यहाँ पे, तो ये बन जाएगा हमारा दूसरा फैक्टर ट्री, ठीक है। तो ऐसे आप एक फैक्टर ट्री बनाते तो आपको बिल्कुल आराम से नंबर पूरे मिल जाते हैं। नेक्स्ट है ग्रेसी वाला क्वेश्चन है, फिश से रिलेटेड है। ग्रेसी ने जब वो साठ किलो, साठ रुपये किलो जब वो बेचती है स्वॉर्ड फिश जो भी आ, बेचती है, ठीक है। तो छः किलोग्राम उसने बेच दी, कितना पैसा कमाया उसने, ठीक है, सीधा सा क्वेश्चन है। तो सी गेट फॉर दैट, आप लिख सकते हैं सीधा सा स्पेलिंग, सॉरी स्टेटमेंट बना के लिखना था इसको कि कॉस्ट ऑफ एक के जी का कितना है, सिक्सटी रुपीज़ लिख लो। फिर जो वो आप लिख लिख लीजिए कॉस्ट ऑफ सिक्स के जी का कितना हो जाएगा, तो सिक्सटी मल्टीप्लाई बाई सिक्स, तो सिक्स सिक्स थर्टी सिक्स, तो ये आ जाएगा थ्री सिक्सटी रुपीज़ आ जाएगा, ठीक है। तो आप लिख सकते हैं स्टेटमेंट के कि she get she get for that, मतलब कि money three sixty rupees money did she get, ऐसे आप स्टेटमेंट कुछ भी आप बना सकते थे, ठीक है। नेक्स्ट नेक्स्ट टैली चार्ट से रिलेटेड क्वेश्चन है कि इसको कंप्लीट करना है। अब पिछली बार इन्होंने अपने नंबर लिखने थे, इस बार बॉक्स बनाने को बोला है। तो क्या होता है कि एक बॉक्स जैसे पूरा बॉक्स होता है तो एक दो तीन चार, चार तो हो गए, डायगोनल एक बनाएंगे तो पाँच कंप्लीट हो जाता है। तो यहाँ पे दस बोला है तो दो बॉक्स बनाना पड़ेंगे। यहाँ पे बाईस है तो पहले तो फोर फाइव जो होता है तो फोर बॉक्स कंप्लीट करना पड़ेगा तभी जो वो ट्वेंटी बनेगा, ठीक है। तो ए बन गया ट्वेंटी, फोर फाइव जो ट्वेंटी, और टू बनाने थे तो एक दो, ठीक है। ये पूरा जो वो ट्वेंटी टू के लिए है। तो वैसे करते करते आप फिफ्टीन का कर बनाइए, एट का बनाइए। नेक्स्ट है, ये क्वेश्चन बार बार एग्जाम में आता है, ए वाला। Five seventy six books are be packed in box, तो इतनी सारी बुक्स है एक बॉक्स में पैक करनी है और बॉक्सेज में पैक करनी है, तो एक बॉक्स में ट्वेंटी फोर आ सकती है, तो कितने बॉक्स की ज़रूरत होगी। तो आप लिख लीजिए, कोई स्टेटमेंट बना लीजिए कि एक बॉक्स में आ, इतनी आती है तो ट्वेंटी फोर बुक्स जो वो एक बॉक्स में आती है, one box has twenty four books, तो कितनी बुक्स आएगी, सॉरी कितने बॉक्स की ज़रूरत पड़ेगी फाइव सेवेंटी सिक्स बुक पैक करने में। तो सीधा सा क्वेश्चन था, आप स्टेटमेंट बना लो पहले, फिर जब वो लिख लो कि नंबर ऑफ बॉक्सेस कितने आ जाएंगे, number of boxes equal to five seventy six divided by twenty four. Interesting बात यह है कि five seventy six is the square of twenty four, तो डिवाइड करेंगे तो डिवाइड किया होना भी साथ में होना चाहिए, क्योंकि पाँच नंबर का क्वेश्चन है तो डिवाइड भी साथ में करो, बॉक्स में डाल दो छोटा छोटा लिख के, तो ट्वेंटी फोर ही यहाँ पे आ जाएगा। Twenty four boxes are to be are needed, ऐसे आप लिख लो लास्ट में, therefore twenty four boxes are needed.
नेक्स्ट क्वेश्चन है, एरिया और पेरीमीटर दोनों निकालना था, ठीक है। तो लेंथ दी है, मतलब लंबाई आयत है, कोई रेक्टेंगल है तो लंबाई और चौड़ाई दी है, क्षेत्रफल और परिमाप निकालना था। तो लेंथ दी है दस सेंटीमीटर और ब्रेड्थ दी है या विड्थ बोल दो आठ सेंटीमीटर। तो पेरीमीटर का फार्मूला है two multiply by length plus breadth, तो ऐसे लिखना था। फिर टू जो वो यहाँ पे आ जाएगा, दस प्लस आठ हो जाएगा बीच में, तो टू मल्टीप्लाई बाई दस और आठ होता है एटीन, और एटीन टू जा थर्टी सिक्स सेंटीमीटर। ये निकल गया इसका पेरीमीटर, ठीक है। एरिया निकालने के लिए आप लिख लो, फिर यहाँ पे दो ऐसे लाइन लगा दो क्योंकि एक ही आपके पास जगह है। तो एरिया क्या हो जाएगा, लेंथ मल्टीप्लाई बाई ब्रेड्थ। तो लेंथ है टेन, ब्रेड्थ है एट, विड्थ है टेन, एट होता है एट्टी, तो एट्टी फिर हो जाएगा सेंटीमीटर। अच्छा यहाँ पे सॉरी सेंटीमीटर स्क्वायर हो जाएगा, और यहाँ पे सिर्फ सेंटीमीटर क्योंकि पेरीमीटर निकाला था, और यहाँ पे सेंटीमीटर स्क्वायर क्योंकि एरिया इज़ मतलब एरिया को जब हम लोग स्क्वायर सेंटीमीटर में लिखेंगे। तो हमारा next question, second last question, वैसे इसमें से ना आपने तीन ही करने थे, चार थे आपके पास। प्राइस ऑफ एक के जी तो आप लिख लो कॉस्ट ऑफ एक K G potato equal to ten rupees given है। फिर आप सब लिख लो कि cost of three and half K G, तो थ्री एंड हाफ के जी का कितना हो जाएगा, तो three and half multiply by ten. Simple सा क्वेश्चन था, इसको आप मिक्स फ्रैक्शन से आप इम्प्रॉपर में चेंज कर दिए, थ्री टू जा सिक्स, सेवन अपॉइंट टू हो जाएगा, तो seven upon two multiply by ten और टू फाइव जा टेन होता है, फाइव आ गया, और यहाँ पे बचा सेवन, तो सेवन फाइव जा थर्टी फाइव। आप इसको ऐसे ना करके ऐसे भी कर सकते थे कि आप लिख लो कि cost of one K G potato ten rupees, फिर दो के जी का कितना हो जाएगा, two multiply by ten twenty, three K G का कितना हो जाएगा, three multiply by ten thirty, ठीक है। तो हाफ के जी का कितना, अगर एक दस का है तो हाफ का पाँच हो जाएगा, ठीक है। तो थ्री एंड हाफ मतलब three point five, thirty plus five thirty five, ऐसे भी आप इसको कर सकते हैं। लास्ट क्वेश्चन, इसने बोला है कि एक ट्रिप मोटर बोट है वो जो वो 800 केजी तक फिश लाती है और एक ट्रिप में, और एक मशीन बोट है जो कि 6000 लाती है, बड़ी है मशीन वाली बोट है तो 6000 के जी ले आती है। लॉग बोट है एक जो 20 के जी फिश लाती है, तो एक ट्रिप में बोला है तो तीनों मिल करके एक ट्रिप में कितना लाएगी। सिंपल सी बात है, आप लिख लो, स्टेटमेंट बना लो कि ट्रिप मोटर बोट जो वो एक ट्रिप में लाती है 800, ठीक है, 800 के जी। फिर जो वो दूसरी जो मशीन बोट है वो जो वो ला रही है 6000, ठीक है, और तीसरी है जो कि 20 के जी ला रही है तो 20, इन तीनों को प्लस करेंगे टोटल आ जाएगा, टोटल बन जाएगा six eight two zero. Simple सा क्वेश्चन था, फ्री के ए भी फाइव नंबर थे। मतलब ओवरऑल अगर क्वेश्चन का, क्वेश्चन पेपर का लेवल को वो जिस तरह से मैं समझ पाया हूँ, बिल्कुल ईजी लेवल था, ठीक है। लेकिन क्योंकि 5th class वाले बच्चे होते हैं तो उनके लिए जो वो मॉडरेट पेपर रहा होगा, ना इजी ना टफ, ठीक है, टफ पेपर नहीं बोला जा सकता, ठीक है। बिल्कुल सिंपल सिंपल से क्वेश्चन थे। तो बताइए आपको ये वीडियो कैसी लगी, वीडियो कैसी लगी। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगती है तो हमारे channel N C E R T classes C L A double S E S को जो वो सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को दबाइए ताकि आने वाले नोटिफिकेशन आपको जल्दी से जल्दी मिल जाए। बहुत सारे सैंपल पेपर हम लोग डिस्कस करते आते हैं, करते रहते हैं। और भी हम लोग बहुत सारा स्टैटिक जीके जो वो डिस्कस करते हैं, कम्युनिटी में जो बहुत सारे जीके से रिलेटेड जो वो क्वेश्चन आपको देखने को मिलते हैं, डेली के डेली मिलते हैं। शॉर्ट्स में जो आपको जनरल नॉलेज की जो बहुत सारी वीडियो मिलती है, हिमाचल से रिलेटेड करंट अफेयर रिलेटेड जो आपको बहुत सारे शॉर्ट्स वो इसमें आपको मिलेंगे। कई सारे प्ले लिस्ट आपको मिलेगी। 5th class के सैंपल पेपर बहुत सारे मैथ्स से मैथ्स के हमने डिस्कस किए हुए हैं, 10th class का मैथ्स हमने बहुत कुछ डिस्कस किया हुआ है। और भी जैसे कॉम्पिटिटिव एग्जाम होते हैं तो उनसे जो सी सेट के पेपर होते हैं, एप्टीट्यूड के पेपर होते हैं, वो सभी जो बहुत सारे, सभी तो नहीं लेकिन बहुत सारे सैंपल पेपर हमने डिस्कस किए हुए हैं। Okay, thank you, bye bye, good night.